पंजाब विच लगबग दोसो बीएड कॉलेजेज विच हो रही अड्मीशन रिगार्डिंग चार अगस्त नो जो बीएड एंट्रस टेस्ट हो जा रहे है उस दे रिगार्डिंग एक्जाम विच बैठ्थन तो पहला जो इंस्ट्रक्शन कैंडिडिव नो पता होने हैं चा द्वारा दिता गया प्रॉस्पेक्टस है उस विच एंफॉमेशन जेड़ी दिती गई है लगबग 35 पॉइंट ने मैं ब्रीफ विच जल्दी करांगा कि जेड़े बेन पॉइंट ने ओ तो अनू दस दो पहले गल इंपॉर्टेंट शायद नहीं है जो एंट्रस टेस्ट बैठ किया ओ यह ना समझे के अलिजीबल हो गया हां अलिजीबिल्टी लेई ओ इंस्टिट्यूट जित्थे तुसी अड्मिशन लेनी है कॉलेज ओ जिम्मेवार होएगी और इस तो इलावा सिर्फ प्रॉस्पेक्टस विच जड़े निर्देश जयां रूल्स और रेगु इस तो इलावा जो आलड़ी शामल होए गई होएगा के नैशनल कॉंसल फॉर टीचर एजुकेशन फॉर याद रखना जीके दे विच पुछ लेया जानदा है कई वारे दी जिगा ओफ लाया हुंदा है यूटी टेस्ट वेचे क्वेश्चन भी आया है फुल फॉर्म आफ नैशनल कॉंसल फॉर टीचर एजुकेशन सो ओस्दियां कंडिशन जा रेगुलेशन भी फुल्फिल होनिया चाहिए हां टेस्ट कंड़क्ट होएगा संदे नो चार अगस्त दोहजार चौवी नो साढ़े दस वजे तो एक वजे तक टेस्ट होएगा एक एक सो प्या होनगे पांज पार्ट होनगे अलड़ी है डिसकस्शन हो चुकी है के पहला मेंटल अबिलिटी दा पार्ट है जी के दा जनल अवेरनेस ता पार्ट है ती दूसरा है टीचिंग प्टेंशल था थर्ड है उस तो बाद दो लैंग्विज ने जे कर पंजबी तो उसी दसमीं तक नहीं पड़ी तो तीजी लेंग्विज भी हो दूजी लेंग्विज हिंदी हो जाएगी दरवाइस इंग्लिश थे पंजबी दे टेस्ट पांच दे होगे ती ती मार्क्स दे ए पार्ट ने और एक सुप्या मार्क्स टोटल बन देने ने नेगटिव मार्किंग कोई न आनवाली गल नहीं है केंडिडेट नो एक केंटा पहला अपने टेस्ट सेंटर चे रिपोर्ट करनी चाहिए दी है इस नालो ज्यादा जरूरी है कि टेस्ट सेंटर जिड़ा है 15 मिंट पहला तुसी अपनी सीट ते बैठे होना चाहिए है और एथे दूसरे पहुंच जाओ पर ए अग्ये जाके एक इंस्ट्रेक्शन आनी है के 15 मिनट गुजरन तो बाद तो आनो जो है टेस्ट विच बैठनती अजाजत नहीं होएगी इना इंस्ट्रेक्शन नो 100% पका ना समझो किसे विले सिच्वेशन होनी है रिक्वेस्ट करके जे कोई लेट ह जा सकते हैं सो तो आड़ी एंट्री एडमिट कार्ड दो आ रहा होनी है एडमिट कार्ड तो आड़ी फोटो लगी होनी चाहिए दिया एडमिट कार्ड डाउनलोड होने है वो टेस्ट तो कुछ दिन पहलना होएगी उस दी वक्री वीडियो जारी कर देती जाएगी सो हाथ या बायू कोई फ्रेक्चर है उसते जहां चोट होर लगी होई है लिख नहीं सकते तो उना नो राइटर जड़े ने दित्ते जानगे प्रोवाइड़ेड को मेडिकल कॉलेज तो जा चीफ मेडिकल ऑफिसर तो अपना सर्टिफिकेट इस दा के डिसेबिलिटी दा बे जित्ता जाएगा किन्ना एथे गल ने किती गई कैंडिडेट ने जरूरी है कि क्योंकि तोड़ा पेपर पैंसिल टेस्ट है तो उसी क्वेश्चन बुकलेट तोड़े को होएगी और उस तो इलावा तुसी ओमर शीट जिस ते डॉट जा बबल फिल किते जान देने ओना त क्वेश्चन बुकलेट ते ही टिक लगा देने और ओमर शीट ते टिक नहीं लगा दे अजहे चांसेज हूं देने इवन यूजी सी नट्चवी अजहा केस मेरे को हैगी ने तुसी बेशे के स्टैटरजी हो सकती है कि पहला जड़े क्वेश्चन बुकलेट ते तुसी टिक लगा लेंदे हो यहां युनिट वाइज ते पांज यूनिट है जरपछ पांज पर यह लगा लेंदे उस तो बाद शिफ्ट तुसी अपना रिस्पांस हो आई मरे शीट ते कर देया पर करने हन शिफ्ट हरालत इस स्टैटेजी ता फाइदा यह हो जान्दा है कि तुसी ज उसनों अरेज कर सकते हूं ना ही अरेज करना है ना ही किसी तरह दा ओ वाइट फ्लूड वगारा यूज करना है तो यह तोड़ी अप्रोच है कि तुसी सिद्धे OMR sheet ते फिल करने हैं जा पहला question paper ते फिल करने हैं जिस तरह तुसी confident हो जिस तरह तरह प्रैक्टिस है उस तरह करना चाहिदा है बेशक अच्छी strategy है पर mind ने इंटर्नलाइज नहीं कीती तो अप्लाई नहीं करी दी तो पहला practice करो कि मैं visualize करो बार बार exam जा कि मैं इस तरह करना इस तरह करना फिर possibility हो सकती है psychological techniques ने तो strictly as per instruction given given जड़िया होंगे उते instruction तुसी पढ़ लेनिया है नॉर्मली कोशिश करदा में को instruction जड़िया हो तो पहला तो जारी करदमा पब्लिश करदमा question booklet ते OMR sheet ते instruction तुसी पढ़ लेनिया है चार response होंगे और A, B, C, D और चारा दे विचो एक best answer होएगा जहां एक correct answer होएगा दो है best जहां correct सारे सही हो सकते लेकिन एक best है नॉर्मली पर एक correct ही होंदा है तुसी वह correct answer चूज करना है और तुसी जड़ा फिल करना है ब्लैक बाल पैनल है अग्गे जैल पैनल लिखिया होएगा इत्थे बाल पैन है नॉर्मली जड़ा है जो research केंदी है practice experience केंदा है कि बाल पैन बैटर है बाल पैन ऐसलिए एक दो जरूर ले लो अग्गे जाके instruction होन गया कि तुसी अपनी जड़ी stationary है pen है rubber है जाओ कुछ इस तरह दस्मान चाहिए है किसी को मंग नहीं सकते haul दे विच्छी इसलिए अपने और पैन नो पहले चला के अच्छी तरह विखो practice करके करो जाओ bubble नो completely fill करना है खाली नी छड़ना for example पूरा round है round fill करनदा वैसे तरीका होंदा है पहला बारों शेप नो थोड़ा थोड़ा अंदरो फिल कर दे कर दे फिर अंदरो इस तरह फिल कर देना है any tension लेने के उसनों दबा दबा के फार देना है इस तरह कदे वी नहीं करना राम नाल है recognize कर लेनदा है एक दो instruction जड़ एक जैम आता दे कुछ भी अजेहा शब्द नहीं लिख सकते अपना नाम नहीं लिख सकते किसे होर साइट ते जित्थे स्पेस बनी है instruction है उत्थे ही तुसी फिल सकते हो जे कोई identity mark दिन दे हो अग्गे जाके instruction आ जाएगी फिर तो अनू डिस्क्वालिफाइग किता जा सकत है सो इत्थे जैल पैन लेख देता गया है लेकिन तुसी ब्ला जड़ा है बॉल पैन यूज करना बैटर है बारिंग मिटेरियल इंसाइडे क्लास हाना एक दुझे तो मंगना एक प्रोहबिटर रोख होएगी रफ वर्क लिए पेज दिता होएगा कोई एक्स्ट्रा यूज करना बदिया तरीका है कुछ ही कि मेमरीज तुसी जहां फॉर एक्जमपल चीजां तुसी जान दे ही लिख लेनी आता नो साइट ते चोटी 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 चाहिए दिया हन बाकी स्पेस बचा लानी चाहिए है क्योंकि मेंटल बिल्टी दे स्वाल नो हल करन लियो यूज हुंदी है फॉर एक्जमपल कोडिंग डी कोडिंग है लेटर कोडिंग है एक है बी दो है और रिवर्स ता नो कि यह लिखनी पेंदी है जैड एक है अना उल्टा ओ ए बी सी डी लिखके पहला ही जड़ा है एक दो तिन चार लिख लो और तिन दो एक तिन कॉश्च अलाउड नहीं है एस अनुब पता ही है कि है कंप्यूटर लेट किती गई है तो उसनों असी किसे भी तरह डिस्टॉय नहीं कर सकते उसनों बैंड नहीं कर सकते मोड नें कर सकते मैं पहला दस चुका है ऐस जाना कोई टेली कम्यूशन एक्विप्मेंट है फोन है पेजर है cellular phone है कुछ भी अजहा नहीं ले जाया जा सकता है जे कर फड़े जानदे हो तो डिस्क्वालिफाई कर देता जाएगा जे कर तोड़ा पेपर है टाइम ओवर होंदा है जो दो कैदन दिने इन विजी लेटर के टाइम ओवर हो गया है तुसी हैंड ओवर करना है जे कर तोड़ी इक नहीं वज जानदा तो अन्हों हाल चो बार जान नहीं दितता जाएगा सो तो अन्हों थे बैठना ही पढ़ेगा कुछ एक इंस्ट्रक्शन बाद विचे दिनना ना है एक दिन पहला का की की चीजा तो अन्हों लेकर किसे नों मैडिसन दी जरूरत हुंदी है पानी दी यह लेकिन अग्ये जाके इंस्ट्रक्शन होगी के ईटेबलज हां आ गया इटेबल्स और ड्रिंग्स है लेकिन तुसी वाटर जेड़ा है ट्रांस्परेंट है गर्मियां दे दिननने लिजा सकते हो बाकी श्मोकिंग ड्रॉग्स कुछ नहीं कर सकते यह नॉर्मल चीजं तो नहीं पता जो कोई डिस्टर्बंस क्रेट कर दा है तो अपनी चेज़ नहीं कर सकते जदो एक्जाम स्टार्ट हो चुका है बिना पुछे कोई प्रॉबलम है इन वीजी लेटर ना तो उसी गल करनी है अधर्वाइस एक्सपैल्ड करता जाएगा इतनों बार के इमार के कर देता जाएगा इद्दा नहीं है इतनी मतलब है कि कैंसलेशन तो अडी जेडा है टैस्ट कैंसल हो जाएगा एडमीशन पर सीजन तुसी अगर नहीं जा सकते तुसे कुछ समान लेके जानदे हो जड़ा हो सकता है ओज़े विच कोई बुक्स होवे नोट्स होवे कुछ slips बनिया हों और और इस दा जड़ा हरजान आगगे जाके पांच साल तो उसी कोई टेस्ट नहीं दे सकते हैं इस तरह नहीं होंदा डरना नहीं है पर यूज करन दी कोई जरूरत नहीं है स्टड़ी करो टेंशन ज्यादा लेंदी जरूरत नहीं है पच्ची प्रसेंट मार्क्स मिनिमम चाहिए देने लेकिन अच्छे मार्क्स लें लेए तुसी जड़े है गॉर्मन्ट कॉलेज जहां अच्छे कॉलेज सीट लेनी अच्छा कॉंबीनेशन लेना है उदेली अच्छ विच सारे mcqs है ना पंसो प्या वाला जा च्छेसो सथ वाला एक कोर्स है वोदे विच क्लासिज है सारी यह वीडियो है पीडियेप्स हान मैटीरियल है जे शेसो सथ वाला लेंदे विच फिर एक सारे क्वेश्चन भी मिल जान देने एजी है कर सकते हो जे कर टैंशन है यह लै सकते हो अधर वाइस ज़रूरत नहीं है अहीं है यह घुड कर सकते हो खुड करो अच्छा हाँ ओ ही घल है के तुसहे वी सोरस्ष विच किसे तो हैं लिए फीर मारें सीठ है अदरवाइस कैंसल कर देता जाएगा है मैं गल्द अस्या यहां जे कर तुसी इस तरह कर दे हो पांच साल लई है न तो नुकड़िया जा सकता है बड़ा गर के पांच साल लिख्या होया है डर सकते हो थोड़ा जा डरन दी जरूरत वैसे असल च नहीं है जे तुसी अपनी इ जड़ा है कैंसल मन्या जाएगा कि तुसी एपेपर नहीं दे सकते किसे तरह दे डिस्प्यूट हों दिया कंट्रोवर्सी हों दी है तो वाइस चाल्स पंजाब इनुएस्टे चंडीगर्दा डिसीजन फाइनल होएगा एडमिट कार्ड ते फोटो लगी होने चाहीदी है और प्रूफ उस वक्त हर हल चाहीदा है वड़ा करके मोटा करके लिख्या है कि एडमिट कार्ड नो संभाल के रखला है जद तक प्रसीजर पूरा नहीं हो जानदा जदो तो अनो कॉलेज अलाट हो जानदा है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ते कॉलेज तुसी पहला फिल कर करके रखना एगल किती गई है तो ए सारा कुछ तो अनो एडमिट कार्ड जड़ा दिता गया है प्रोवीजनल है प्रोवीजनल ना मतलब है कि इस नले शोर नहीं हो जानदा कि तो उसी अलिजीबिल्टी जहां तो अड़ी अडमिशन हो गई है सो अलिजीबिल्टी टाइम ते उस कॉलेज दी जिम्मेवारी है सारे डॉकुमेंट वैरीफाई करने और उत्य जो दो डॉकुमेंट वैरीफाई हुन दे हन ते मेरा भारत महान बन जानदा है कुछ एक चीजां फेरा फेरी प्राइवेट कॉल जानदी है हन तो इस अलिजीबिल्टी दा हो गया करते हैं जाने हैं रूरल वाले भी कही जगा कई कॉलेज कर लें देने युनिवर्स्टी टो युनिवर्स्टी भी वेरी कर जानदा है रिजल्ट तो अड़के साइट ते आना है पंजाब बीड डॉट पी यू सी एच डी डॉट एसी डॉट इन ते आएगा आंसर की देक जे को रोता है मेरा आंसर सही है अंसर की गलत है तो सी objection कर सकते हो कि ते करने हैं पंजाब बीड अडमीशन पंजाब पी बी सौरी पीड बीड अडमीशंज अट पी यू डॉट a.c.in लिंक के दें नीचे नीचे दो नहीं दें नहीं है यह तो कर सकते हो किसे भी हालत वे र री चेकिंग और री असेस्मेंट नहीं होईगी इस तो इलावा कोई भी जोड़ा डाउट होवे कोश्चन पुछ सकते हो जुड़े रह सकते हो जे जी करता है लांट वेक्चलाइज डाट कॉम थेंक यू